नमस्कार दोस्तों, मैं सुभाष शर्मा आपका lal kitab के इस ज्ञान में स्वागत करता हूं। आज हम बात करेंगे बुध के शर्तिया उपाय के बारे में कि बुध के जो है मंदे, बुध के असर के जो हमारे ऊपर पड़ रहे होते हैं खाना नंबर आठ से संबंधित, और इससे जुड़ी हालातों को हम समझेंगे कि बुध जब खाना नंबर आठ में होता है तो हमें किस किस तरह के उपाय करने ज़रूरी बन जाते हैं, क्योंकि बुध खाना नंबर आठ के बारे में lal kitab में ऐसा ऐसा लिखा गया है जिसे आप सुन के भी जो है अपने परेशानियों के साथ जोड़ना शुरू कर देंगे। और पर इसके साथ साथ जो है उपाय भी बताए गए हैं, क्योंकि देखिए lal kitab जो है मशहूर ही इसी बात से है क्योंकि इसमें जो है पक्के तौर पे उपाय जो है मिलते हैं हमें, और ऐसा किसी पद्धति में नहीं है कि उपायों के साथ जो है व्याख्या मिलती हो। और lal kitab के उपाय भी कारगर सिद्ध होते हैं अगर सही ढंग से किए जाएं तो। तो आगे बढ़ने से पहले मैं आपको पूरी कंडीशन समझा दूं कि हम इस वीडियो को कैसे समझेंगे। पहले मैं बुध खाना नंबर आठ के बारे में आपको पूरी व्याख्या करूंगा, उससे जुड़े कुछ योग के बारे में बताऊंगा कि बुध के साथ अगर किसी और ग्रह का संबंध होता है तो आपको कैसे रिजल्ट मिलेंगे। इसके साथ साथ इसके पक्के तौर पे उपाय, क्योंकि कई लोगों की वर्ष कुंडली में जो है बुध खाना नंबर आठ में आता है, यानी कि वर्षफल में आता है, और कईयों की कुंडली में पक्के तौर पे जिन्होंने जन्म लिया उनकी जन्म कुंडली में खाना नंबर आठ में बुध बैठा होता है। तो बुध जो है खाना नंबर आठ का कैसे कैसी हालातों में जो है आपको कैसे कैसे जो है रिजल्ट एक्सपीरियंस कराएगा उसके बारे में हम समझेंगे और साथ ही साथ उपायों को भी जानेंगे। तो दोस्तों बने रहिए साथ, आज की वीडियो पोस्ट कुछ ज़्यादा ही आपके लिए ज्ञानवर्धक साबित होने वाली है। तो दोस्तों आगे बढ़ने से पहले lal kitab में सबसे पहले जो खाना नंबर आठ के बारे में लिखा हुआ है वो ये लिखा हुआ है, बीमारी, परेशानी, अभिशाप का घर, खुफिया तबाही का फंदा, वित्तीय हानि करने वाला कोहड़ी, वित्तीय यानी कि फाइनेंशियली। अब जरूरी नहीं कि ये आपके लिए जो है अभिशाप का घर का बुध ही बन जाए या फिर जो है आपके लिए वित्तीय परेशानी ही लेकर आए। देखिए बुध का अगर जो संबंध मंगल से हो जाता है, मंगल खाना नंबर बारह में है, तब इस केस में बुध के जहर का असर जो है मंगल जो है काबू करता है। अगर मंगल मंगल का सपोर्ट बुध को मिल गया तो यहाँ पर जो है बुध आपके लिए मंदा नहीं रहेगा, बुध के जो जहरीले प्रभाव हैं वो कम हो जाएंगे। बुध खाना नंबर आठ के लिए ये लिखा गया है कि बुध अपने जो जहर है, यानी कि जो उसका जहर है बुध का, वो चौंतीस साल उम्र में जाके धोएगा। यानी कि चौंतीस साल की उम्र तक जो है इंसान के साथ कई सारी दिक्कतें रहती हैं। इंसान जो है फाइनेंशियली, अपने करियर को लेके, अपनी हेल्थ को लेके ओवरऑल चीज़ों में परेशानियां भोगता है। कारोबार में उसके जो है धोखे मिलते हैं, काम काज में उसको जो खराबियां रहती हैं, राज दरबार से यहाँ पर धोखे मिलने की बात लिखी गई है, यानी कि राज दरबार उसकी जॉब, उसका काम काज जो है हायर अथॉरिटीज़ वगैरह से उसको काफ़ी ज़्यादा परेशानियां रहती हैं। वित्तीय जो है फाइनेंशियली उसके साथ तंगी रहती है, क्योंकि खाना नंबर आठ का जो सीधा संबंध खाना नंबर दो से बनता है, जो कि आपका धन भाव भी होता है। तो खाना नंबर आठ से जब जो संबंध बनेगा बुध का, आपके धन संबंधी आपकी जो है प्रॉब्लम्स ये सब चीज़ें क्रिएट करेगा। आपकी बहन, भुआ, मौसी, इन सब पे दिक्कतें क्रिएट करेगा। और साथ ही साथ lal kitab में ये लिखा गया कि खाना नंबर आठ का जो मंदा असर होगा वो आपके दांतों और नाड़ियों से जाहिर होगा, यानी कि ऐसे लोगों को डेंटल इश्यूज रह सकते हैं, कुछ और जो है हेल्थ की प्रॉब्लम्स रह सकती हैं, खून की खराबियां भी कई बार ऐसे केस में देखी गई हैं। नाड़ियाँ जो होती हैं, नर्व्स वगैरह, उनकी प्रॉब्लम्स रहती है, जो कि आपकी जो है सेंसेशन प्रॉब्लम आपको क्रिएट करती है, आपके नमनेस क्रिएट करती है, और भी और जो है इनसे जुड़ी हुई चीज़ें जो आपकी हेल्थ संबंधी है उनसे आपको ज़्यादा प्रॉब्लम फेस करवाती हैं। बुध खाना नंबर आठ वाले का अगर संबंध मंगल से बन जाए, मंगल यानी कि जैसे कि मैंने बताया कि खाना नंबर आठ से मंगल का संबंध हम बनाएंगे वो उपाय के जरिए बनाएंगे, पर अगर खाना नंबर बारह में मंगल हो और साथ में जो छोटी उंगली का जो सिरा है वो चौड़ा हो, तो ऐसे इंसान जो है दिमाग के काफ़ी ज़्यादा ज्ञानी होते हैं। ऐसे लोगों के पास काफ़ी ज़्यादा ज्ञान होता है और ऐसे लोग जो है अगर कहीं स्कॉलर्स हैं, कहीं रिसर्चर्स हैं, तो बहुत अच्छा ये अपना नाम कमाते हैं। सबसे जो है मुख्य निशानी अगर हम इसके मंदे असर की बात करें तो सबसे मुख्य निशानी जो इसकी होती है धोखा मिलना। धोखा मिलना, वो धोखा चाहे आपके खून के संबंधी रिश्तेदार हों वो धोखा दे सकते हैं आपको, राज दरबार संबंधी धोखे मिल सकते हैं, यानी कि आपके कामकाज में आपको धोखे मिल सकते हैं, आपके जो है खून के संबंधी वो आपके साथ धोखा कर सकते हैं, आपका पैसा खा सकते हैं, आपके पैसे का गबन कर सकते हैं, आपके जो है ऐसे एंड टाइम पे आके आपकी लाइफ में धोखा ही मिलता है। तो धोखे हर तरह के हो सकते हैं, चाहे आपकी करियर लाइफ हो, चाहे पर्सनल लाइफ हो, चाहे आपकी हेल्थ हो, चाहे कुछ भी हो। इंसान धोखे धोखे में ही मारा जाता है, यानी कि इंसान ने लोगों के लिए अच्छा किया पर इंसान के साथ धोखा ही मिला। आप करियर अपनी जॉब पर हैं, वहाँ पर जो है आपके साथ धोखा हो गया, आपके साथ कोई फ्रॉड हो गया, आपके जो है फाइनेंशियली आपका पैसा किसी ने फ्रॉड के रूप में दबा लिया, आपने कुछ भी किया। तो ऐसे लोगों की सिंपल और सिंपल अगर हम एक निशानी के तौर पे बात पकड़ें तो ऐसे लोगों के साथ अमूमन जो है धोखे या फ्रॉड या चीटिंग्स होती हैं। अब आप बुध का जो है मंदा असर कैसे जानेंगे कि बुध का मंदा असर कैसे शुरू हो सकता है? तो सबसे पहली चीज़, जिनके खाना नंबर आठ में बुध होता है या फिर वर्षफल में खाना नंबर आठ में बुध आता है, तो ऐसे लोग अगर जो है घर की रेनोवेशन कराते हैं, कई लोगों को रेनोवेशन की जो है बहुत ही चस्का होता है कि चलिए ये चीज़ें सही कर लेते हैं, अब थोड़ा फ्री हुए हैं तो पौड़ियाँ वगैरह तोड़ना शुरू कर देते हैं। तो यहीं पर चीज़ आके अटकती है कि इंसान ने जो है अपने घर की पौड़ियाँ तोड़ के रेनोवेशन वगैरह की, तो ऐसे केस में जो है मंदे बुध की निशानी साफ तौर पे जाहिर होगी कि ऐसा इंसान जो है अपने घर की पौड़ियां गिरा के दोबारा बनाता है। और जब जब घर का पूजा स्थान बदला जाए, देखिए पूजा स्थान भी इंसान जो है बदलते हैं, और जब जब पूजा स्थान बदला जाए, खाना नंबर आठ वालों के लिए तो ये साफ हिदायत होती है कि घर का पूजा स्थान वो कभी ना बदलें। अगर घर का पूजा स्थान बदलते हैं तब यहाँ पर मंदे बुध को आप एक्टिवेट कर देंगे और जिसके जहर से फिर बचने के लिए आप दर्द भर की ठोकरें खाकर और सिर्फ उपाय के लिए ही भागते फिरेंगे। अब इसके उपाय की बात कर लेते हैं। देखिए उपाय सबसे पहले जो शर्तिया उपाय की बात ये कही गई है कि हमें जो है 43 डेज़ या फिर जो है अगर मान लीजिए 43 डेज़ आपके नहीं बचे हैं, 34 दिन भी बचे हैं, तब भी आपको ये उपाय इसका कर लेना चाहिए जन्मदिन से पहले, यानी कि आपका जन्मदिन आने वाला है, आपके 43 डेज़ बचे हुए हैं या 34 दिन बचे हुए हैं, तो उस केस में आपका उपाय होगा और जन्मदिन के 34 दिन बाद भी आपका उपाय होगा, ताकि बुध का जहर जो है आपके जीवन में फैलने वाला है या फैल रहा है उससे आपका बचाव हो सके। 34 दिन पहले आपको अब ये करना क्या है, इस उपाय को आपको ध्यान से समझिए। 34 दिन पहले ये कंसेप्ट को आप ध्यान रखिए, 34 दिन या फिर 43 डेज, क्योंकि lal kitab के कोई भी उपाय जो होते हैं वो 43 दिन, 40 से 43 दिन की मैक्सिमम अवधि के होते हैं। तो यहाँ पर हमने जो अवधि ली है उसकी 43 दिन यानी कि 43 डेज पहले, आपके जन्मदिन से 43 डेज पहले आपको क्या उपाय करना है, आपको लेनी है मिट्टी की कुज्जी, यानी कि मिट्टी का कोई ऐसा बर्तन जिसके अंदर आपने जो है शहद भरना है या फिर आप जो है देसी खांड भर सकते हैं। ये सामान इसके जो है मिट्टी के बर्तन में आप भरेंगे और कहीं पर जाके वीरान जगह पे ये दबा के आएंगे। अब इसके पीछे लॉजिक क्या है, लॉजिक को आप समझिए। जैसा कि मैंने अभी आपको बताया कि जब भी बुध को मंगल का सपोर्ट मिलेगा, मंगल का सपोर्ट यानी कि खाना नंबर 12 से मिलेगा, मगर खाना नंबर 8 में अगर मंगल और बुध अकेले अकेले दोनों इकट्ठे होंगे तब यहाँ पे जो है असर कुछ अलग ही हो जाता है, तब दोनों का असर मंदा हो जाता है। पर जब हम मंगल से जुड़ी हुई चीजें यानी कि मंगल की कारक वस्तु जैसे कि शहद या फिर देसी खांड, वो जब हम बुध को सपोर्ट देंगे, बुध की जो है सपोर्ट मिलेगी जब इसको मंगल की बुध को, तब इस केस में जो है बुध के मंदे प्रभाव से बचाव होगा। अब इस केस में आपको क्या करना है, ये सामान जो आपको मैंने बताया कि मिट्टी के बर्तन में आपको जो है देसी खांड या फिर जो है शहद भरकर जो है आपने कहीं पर वीरान जगह में मंगलवार के दिन दिन के समय जो है दबा कर आना है। तब यहाँ पर जो है खाना नंबर 8 से मंगल का प्रभाव जागृत होगा, ना कि मंगल स्थापित होगा, ठीक है ना। यहाँ से जब मंगल का प्रभाव जागृत होगा तो बुध के मंदे प्रभाव को वो कंट्रोल करेगा। अब कई जो है परेशान लोगों के उपाय, देखिए जब समय बुरा होता है तो इंसान की जो है उपाय भी नहीं हो पाते हैं, या फिर इंसान उस समय उपाय के लिए जागता है जब उसके ऊपर विपदाएं पड़ चुकी होती हैं। तब हमें lal kitab यही आगाह करती है, ज्योतिष जो है आगाह यही करता है, हमारे नेत्र यही खोलता है कि आपके साथ ये बुरा समय आने वाला है, आपको पहले से आगाह हो जाना है, उससे संबंधित आपको अपने यत्न कर लेने हैं उपाय के तौर पे, चाहे वो उपाय के तौर पे करें चाहे वो सावधानियों के तौर पे करें। देखिए, हमें आगे का कुछ ना कुछ जो है अंदाज़ा मिलना शुरू हो जाता है। तो यही एक कंडीशन है कि अगर मान लीजिए आपके, अब देखिए कि उपाय ज़रूरी नहीं कि हर एक इंसान कर ले, हर एक इंसान जो है चौंतीस दिन पहले उसकी किस्मत जाग जाए या उसकी बुद्धि खुल जाए। देखिए, जब मंदे ग्रहों का असर आता है तो इंसान की बुद्धि भी डाउन हो जाती है, उसकी सोचने समझने की शक्ति जो है कम हो जाती है, वो अच्छे और बुरे के बारे में नहीं डिफरेंस कर पाता। तो जब मंदा समय आ जाता है इंसान के ऊपर, यानी कि जब आग चारों तरफ लग जाती है, तब इंसान पानी लेने के लिए भागता है कि आग बुझाई जाए। अब यहाँ पर भी एक जो है lal kitab में ऑप्शन दिया हुआ है कि अगर आपका 43 डेज पहले, जन्मदिन से 43 दिन पहले जो है उपाय नहीं हो पाया, 34 दिन पहले भी नहीं हो पाया और कुछ समय बचा हुआ है आपका, यानी कि मान लीजिए 10 दिन, हफ्ता या 20 दिन बचे हुए हैं, तब भी आप उपाय कर सकते हैं। पर उस उपाय करने के जो है कंडीशंस यहाँ बदल जाती हैं। वो कंडीशंस क्या होंगी, आपको वही सेम प्रोसेस सबसे पहले तो अपनाना है कि आपको मिट्टी के बर्तन में देसी खांड भर के कहीं वीराने में दबानी है। इसके साथ साथ अब इसके साथ एडिशन क्या उपाय होगा, एडिशन यानी कि जो उपाय जोड़ा जाएगा वो उपाय क्या जोड़ा जाएगा, यानी कि आपके सिर से बड़ी एक तांबे की कलश, यानी कि तांबे की मटकी, ठीक है, आपके सिर से थोड़ी बड़ी होनी चाहिए। उसके अंदर आपने साबुत मूंग दाल जो कि हरे रंग की होती है, साबुत मूंग दाल आपने भरनी है। और एक तरफ तो आप जो करके आए हैं देसी खंड वाला उपाय जो कि दबा कर आए हैं, और साथ ही साथ एक मटकी जो आपने तांबे की ली जिसके अंदर साबुत मूंग दाल भरी, उस मूंग दाल वाली मट जो है कलश को ले जाके आपको जल प्रवाह करना है। अब कई बार मुझे क्वेश्चंस आते हैं, लोग पूछते हैं जिनके यहाँ जल प्रवाह करने की फैसिलिटी नहीं है वो उपाय कैसे करें। सिंपली मैं आपको एक चीज़ का बात आपको यहाँ क्लियर कर देना चाहता हूँ कि मान लीजिए आज की डेट में आप बीमार पड़ गए और आपकी सिटी में कोई ऐसा डॉक्टर नहीं है स्पेशलिस्ट जो आपका इलाज ढंग से कर पाए, तो आप क्या करेंगे? तो आप यही करेंगे कि आप दूसरी सिटी में जाएंगे, हो सकता है वो सिटी आपसे 100 किलोमीटर दूर हो, 200 किलोमीटर दूर हो, आप जाके इलाज करवाएंगे। तो जब प्रॉब्लम आपके ऊपर आ रही है या आ चुकी है या आने वाली है, तब आप ये मत सोचिए कि जब तक हमारी सिटी में कोई चीज़ नहीं है तो हम उपाय कैसे करें। आप ऐसे केस में ट्रैवल करिए और ट्रैवल करके इस उपाय को करके आइए, क्योंकि lal kitab में जो उपाय लिखे गए हैं उनको उसी रूप में करना होता है। हम उसमें कोई एडिशन नहीं कर सकते हैं, हम उसमें कोई अल्टरेशन नहीं कर सकते हैं, क्योंकि जो चीज़ें पंडित जी ने हमें लिख के दी हम उन्हीं को फॉलो करेंगे। अगर कोई जल प्रवाह का उपाय आपके लिए आता है, आपके लिए बनता है, तो उसको किसी भी तरीके से आप कर आइए ताकि आप परेशानियों से बचे रहें। ना ये होगा कि आप परेशानी में पड़ गए फिर आप उपाय करने गए तो वो किसी काम का नहीं रहता ना, तो क्योंकि अब आपको चोट लग चुकी है, आपकी परेशानियां जागृत हो चुकी हैं, तो उस केस में बचने के लिए तो ज़रूरी ही है कि आप चाहे 100 किलोमीटर ट्रैवल करें चाहे 150 किलोमीटर ट्रैवल करें, पर ये उपाय कर कर ज़रूर आएँ जो कि जल प्रवाह का होता है। अब आपने यही प्रोसेस जो है, जो कि मैंने आपको बताया कि इस केस में मान लीजिए आपने थर्ट जो है 43 दिन के अंदर उपाय किया, जो है आपने देसी खांड की मटकी जो है आपने कहीं वीराने में जाके दबाई। अब इसी उपाय को आप रिपीट करेंगे, रिपीट करेंगे अपने जन्मदिन के बाद और 42 डेज़ के अंडर अंदर, यानी कि 42 या जो है 34 दिन के अंदर अंदर इसी उपाय को फिर दोबारा रिपीट करेंगे। अब मान लीजिए ये दूसरा, ये फर्स्ट केस हो गया जिन लोगों का बिल्कुल सही समय से उपाय हो रहा है। जिन लोगों के पास समय ही नहीं बचा उसके लिए जो मैंने उपाय बताया आपको कि आपको देसी खांड की जो है मटकी दबानी है, उसके बाद साबुत मूंग जो है जो है तांबे के किसी कलश में भर के आपको जल प्रवाह करके आनी है। आपने ये उपाय अपने जन्मदिन से पहले किया, फिर जन्मदिन के बाद भी आपको यही उपाय जो है फिर से रिपीट करना होगा ताकि आपकी एक जो क्वांटिटी जो है और जो कंटिन्यूटी जो है वो बनी रहे। अब इसके साथ साथ हम और चीज़ें समझते हैं। देखिए, उपाय तो हमें ज़रूरी नहीं कि हम एक ही ग्रह का करेंगे, हमें और चीज़ें भी देखनी पड़ेंगी। जैसे कि lal kitab में साफ तौर पे लिखा है कि जब भी बुध का संबंध राहु से बनेगा तो जेल खाना, पागल खाना या वीराना। तो अब जेल खाना, पागल खाना या वीराना, इन चीज़ों को हम एक्सपेंड करेंगे क्योंकि lal kitab में ये चीज़ें बहुत शॉर्ट तौर पे दी है, यानी कि आपको सिर्फ समझ लेना चाहिए कि ये जेल खाना, पागल खाना या वीराना जो लिखा हुआ है, इसका मतलब अगर आप बढ़ाएंगे तो बहुत सी चीज़ें निकल के सामने आ जाएंगी। अगर हम पागल खाना भी बात करें तो आपको जो है मानसिक प्रॉब्लम देगा, आपको जो है दिमागी प्रॉब्लम देगा, आपकी लोगों के साथ बोलचाल ख़राब कर देगा, आपकी बोलवाणी ख़राब कर देगा, आपको लोग पागल की तरह ट्रीट करेंगे, आप अपनी इमेज नहीं लोगों के बीच में बना पाओगे, आपकी कम्युनिकेशन लोगों को प्रभावित नहीं कर पाएगी। अगर आप बिजनेस में हैं तो आप लोगों को अट्रैक्ट नहीं कर पाओगे क्योंकि बिजनेस जो है बोलबाणी से ही चलता है। अगर आपकी बोलबाणी ही नहीं सामने वाले को प्रभावित कर पाएगी तो आप अपना प्रोडक्ट या फिर जो है आपके पास जो सामान है वो आप कैसे बेच पाओगे। वीराना की वीराने की बात करें तो ये बिछोड़ा भी देता है, परिवार वालों के साथ जो है इंसान अपने जो है अलग थलग हो जाता है। और कई बार तो ऐसा देखा जाता है ऐसे लोग घर छोड़ के भी भागते हैं और जाके कहीं कुछ दिनों के लिए, कुछ समय के लिए अलग ही रहते हैं, फिर बाद में उन्हें पकड़ के लाया जाता है। आप अस्पताल की बात करें तो ऐसा कंडीशन में जो है हेल्थ की प्रॉब्लम्स देता है, आपके खर्चे, आपके धन के नुकसान कराता है, आपकी ओवरऑल हेल्थ की प्रॉब्लम्स क्रिएट करके आपके घर में जो है एक इंस्टेबिलिटी क्रिएट करता है, क्योंकि घर का कोई भी एक मेंबर अगर बीमार हो जाए तो पूरा परिवार अस्त व्यस्त हो जाता है। तो इन चीज़ों को भी समझना होता है, क्योंकि अष्टमेश का बुध जो है ओवरऑल कंडीशंस तब ज़्यादा और क्रिएट करेगा जब ये मंदे राहु के साथ जुड़ेगा। मंदे राहु का संबंध खाना नंबर दो से बन जाए, खाना नंबर बारह से बन जाए, खाना नंबर पाँच से बन जाए, खाना नंबर एक से बन जाए, कहीं से भी बन जाए, जब वर्षफल के अकॉर्डिंग या फिर लगन कुंडली के अकॉर्डिंग आपकी कुंडली में जो है राहु भी मंदा है, साथ में शनि भी मंदा है, तब इस केस में ये खाना नंबर आठ का बुध जो है आपके जीवन में दिवाली भरे पटाखे ही बजाएगा। समझ गए? तो आगे जो है हमें इसका राहु का भी उपाय साथ ही साथ करना होगा। राहु के उपाय के लिए मैंने एक पहले ही वीडियो बना रखी जिसमें लिखा है कि मंदे बुध राहु के बारे में उसके उपाय क्या बनते हैं। जब बुध भी मंदा हो, राहु भी मंदा हो, तब यहाँ पर जो है फौलाद का छल्ला यानी कि स्टील का छल्ला आपको पहनना है। राहु के मंदे असर के लिए आपको जो है कुल्ला जो है गौमूत्र से करना है। अगर राहु ज़्यादा ही प्रॉब्लम क्रिएट कर रहा है तो उस केस में है लाल कपड़े में जो है आप एक मुट्ठी जौ को कच्चे दूध से धो के, चार गुना कच्चे दूध से धो के उसमें जौ को जो है लाल कपड़े में बांध के घर में कहीं अंधेरी जगह पे ईंट पत्थर के नीचे दबा के रखिए। अगर राहु खाना नंबर पाँच वगैरह में है, आपकी हेल्थ वगैरह प्रॉब्लम क्रिएट कर रहा है, तो मूलियाँ वगैरह आप डोनेट कर सकते हैं। हाथी के पैर के नीचे की मिट्टी उठा के आप कुएं में डाल सकते हैं और जो है मूली वगैरह पत्ते सहित ये मंदिर में दान करते रहिए। अब इसके साथ साथ हमने ये समझना है कि वर्षफल के अकॉर्डिंग जो है अब उपाय क्या होगा। मान लीजिए खाना नंबर आठ में बुध बैठा है और आपकी जन्म कुंडली की बात पहले हम करेंगे। जन्म कुंडली में खाना नंबर आठ में बुध बैठा है और खाना नंबर दो में चंद्रमा बैठा है। अब ये हुई जन्म कुंडली की कंडीशन। अब हम वर्षफल की तरफ मुड़ेंगे कि वर्षफल में अब कंडीशन क्या बनेगी। मान लीजिए खाना नंबर आठ में बुध बैठा है और खाना नंबर दो में अब वर्षफल में चंद्र का दुश्मन यानी कि केतु आ गया। अब इस केस में उपाय क्या होंगे? उपाय देखिए, वो बुध के जो मैंने आपको बताए थे वो तो साथ ही रहेंगे। अब इसके साथ साथ एडिशन क्या होगा, आपको जो है चंद्र के दुश्मन यानी कि केतु, केतु का जो जानवर होगा यानी कि जो उसका दुश्मन होगा चंद्र का, उससे संबंधित जानवर या रिश्तेदार को आपने जो है लगन कुंडली में बैठे हुए ग्रह से संबंधित चीजें देनी है। अब कैसे देनी है ये समझिए कि जो है वर्ष कुंडली में खाना नंबर आठ में बुध आ गया और खाना नंबर दो में जो है केतु आ गया। अब जबकि लगन कुंडली में चंद्रमा बैठा हुआ था पर वर्ष कुंडली में केतु आ गया खाना नंबर दो में। अब इस केस में आपको खोए के पेड़े यानी कि दूध का जो खोया होता है जिसमें मीठा नहीं डालना है, खोए के पेड़े आपको कुत्ते को देने हैं। कुत्तों को देंगे क्योंकि जो है केतु की जानदार चीज जो है जानवर के रूप में वो कुत्ता हुआ। अब इसी का एक और एग्जाम्पल समझिए कि मान लीजिए आपकी जन्म कुंडली में खाना नंबर दो में सूर्य है और खाना नंबर आठ में बुध है और जो है वर्ष कुंडली में आपके जो है खाना नंबर दो में अब शनि भी आ गया और खाना नंबर आठ में बुध बैठा हुआ है, खाना नंबर दो में शनि है। तब इस केस में आपको जो चीज़ें देनी है वो सूर्य की कारक चीज़ें, खाने वाली जो चीज़ें होंगी, जैसे कि गेहूं, गुंदम को हम गेहूं गेहूं भी बोलते हैं। गेहूं जो है आपको भैंस को जो है या मछलियों को जो है आपको, अगर आप मछलियों को दे रहे हैं तो आटे का जो है आप गोलियां बना के दे सकते हैं। अगर आप भैंस को दे रहे हैं तो उसका दलिया बनवा के उसको थोड़ा बारीक करवा के जो है आप भैंस को दे सकते हैं, क्योंकि भैंस और मछली जो है शनि की कारक जानवर और ये जानदार चीज़ों में आती हैं। खाना नंबर आठ के बुध के लिए एक उपाय और सिंपली बोला जाता है कि आप नितंबों पे जो है अपने सुरमा, काला सुरमा लगाएं। नितंब क्या है अब आप सोचेंगे, आप चाहें गूगल पे सर्च करिए, ये आपके बम्स होते हैं, उन पे आप काला सुरमा लगाएं। अब काला सुरमा आपको लगाने में अगर प्रॉब्लम हो रही है तो उसका एक और अल्टरनेट एग्जांपल है, आप ब्लैक कलर की अंडरवियर पहने ताकि आपके जो है नितंब ब्लैक चीज़ से कॉन्टैक्टेड रहें। तो दोस्तों बहुत सारी चीज़ें आज डिस्कस कर ली गई हैं, इनमें से कुछ ना कुछ चीज़ें आपको जो है समझने में, बुध के बारे में, असली हालातों को समझने के बारे में और उससे जुड़े उपाय को समझने में आज की वीडियो पोस्ट जो है आपको पूरी तरीके से मदद करेगी। बाकी जिन लोगों के भी क्वारीज रहती हैं, जिन लोगों के क्वेश्चंस रहते हैं, उनको मैं हर बार यही बोलता हूं कि आप जो है किताबों से अपने डाउट क्लियर करिए, क्योंकि वीडियोस में एक शॉर्ट इन्फॉर्मेशन दी जाती है पर एक्सपेंड लेवल में जो इन्फॉर्मेशन होती है वो किताबों में मिलती है। आप लोग जो है किताबें पढ़ते रहिए और किताबों से जो है और अपने ज्ञान को बढ़ाइए और पॉलिश करिए। बाकी आप लोगों को किसी भी तरह की जो है दिक्कत आती है उपायों की या फिर जो है कुंडली एनालिसिस की, तो आप लोग कांटेक्ट कर सकते हैं। आप लोगों को उपाय संबंधित सामान की ज़रूरत है तो आप कांटेक्ट कर सकते हैं। किसी भी तरह की आपको जो है lal kitab संबंधित उपाय को लेके कहीं जो है इधर उधर भटकने की ज़रूरत नहीं है। अभी लॉकडाउन का समय चल रहा है, तो ऐसे लॉकडाउन के समय में जो है आप अपनी नॉलेज को इंक्रीज़ करिए, उपायों को समझने की कोशिश करिए, अपने जो है रिलेशंस अच्छे करिए, ताकि जो है आपके जो मंदे ग्रह हैं उनमें जो है सुधार आना शुरू हो। क्योंकि lal kitab जो है जो है पूरी तरीके से व्याख्या करती है जानदार और बेजानदार चीज़ों के बारे में। जानदार यानी कि आपके खून के संबंधी, बेजानदार जो आपके पास चीज़ें हैं। तो इन सब चीज़ों का अगर मान लीजिए हम ध्यान रखें, अपने रिश्तेदारों का ध्यान रखें, अपने जो है ब्लड रिलेटिव्स के साथ अच्छे रिलेशन रखें, अपने जो है परिवार के साथ अच्छे रिलेशन रखें, माता के साथ, पिता के साथ, भाई बहन बच्ची, इन सब के साथ अच्छे रिलेशन रखेंगे तो हमारे जो मंदे ग्रह हैं उनका प्रभाव भी कम होता है। तो दोस्तों नेक्स्ट वीडियो पोस्ट में फिर मिलेंगे, तब तक के लिए मुझे आज्ञा दीजिए। नमस्कार।